स्वागत आप सभी का facts With amit Pathak में। बात करेंगे कुछ बड़ी खबरों की। खबरें जुड़ी हुई हैं यूपी बोर्ड रिजल्ट को लेकर, इसके साथ ही साथ शिक्षा मित्रों के मानदेय को लेकर भी एक बड़ी खबर सामने आई है और सीएम योगी का क्या बड़ा फैसला है रखेंगे आपके सामने, तो अंत तक देखिएगा। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों बात करेंगे पहले खबर की, तो जरूरी खबर यह है कि चुनाव से पहले शिक्षा मित्रों का मानदेय बढ़ा सकती है योगी सरकार, 2 से 4 हजार रुपए का होगी बढ़त। जी हां दोस्तों, यूपी सरकार विधानसभा चुनाव से पहले शिक्षा मित्रों का मानदेय बढ़ा सकती है। बेसिक शिक्षा विभाग ने सरकार को 1,46,000 शिक्षा मित्रों को दिया जा रहा मानदेय सरकार पर वित्तीय भार समेत पूरा ब्यौरा दे दिया है। करीब 4 साल से शिक्षा मित्रों का मानदेय नहीं बढ़ाया गया है। वर्तमान में उन्हें 10,000 रुपए मिलता है। सूत्रों के मुताबिक मानदेय में 2 से 4 हजार रुपए तक की बढ़ोतरी हो सकती है। बात करेगा अगली बड़ी खबर की, तो यूपी विधानसभा चुनाव से पहले सीएम योगी का बड़ा दांव है, 1 लाख लोगों को मानदेय पर रोजगार देने की तैयारी है। जी हां, अगर आप उत्तर प्रदेश के हैं तो एक इंपॉर्टेंट खबर आपके लिए ये है कि आपको भी ये नौकरी मिल सकती है। यूपी विधानसभा चुनाव से पहले एक ओर जहां सरकार सरकारी नौकरियां देने पर फोकस कर रही है, वहीं दूसरी ओर विभिन्न सरकारी महकमों में 1 लाख से अधिक पदों पर मानदेय पर नौकरी देकर अर्धकुशल श्रमिक स्तर के लोगों को रोजगार से जोड़ने की तैयारी है। जी हां, आपको बता दें प्रदेश में बड़ी संख्या में शिक्षित युवा बेरोजगार हैं। कोरोना काल में रोजगार छीनने से भी बेरोजगारी बढ़ी है। वहीं संक्रमण की दूसरी लहर के दौरान अन्य प्रदेशों से भी अपने गांव लौटकर आए प्रवासी श्रमिकों में हजारों श्रमिक भी तीसरी लहर के भय से अभी वापस नहीं लौटे हैं। सरकार ने शिक्षित बेरोजगार महिलाओं और अर्धकुशल श्रमिक स्तर के लोगों को गांवों में ही रोजगार मुहैया कराने के लिए कुछ विभागों में मानदेय पर भर्तियां शुरू की हैं। इसके साथ ही यूपी बोर्ड 10th-12 के रिजल्ट 2021 का लाइव अपडेट आपको बता दें, उत्तर प्रदेश में जल्द ही 10वीं के बोर्ड की रिजल्ट की घोषणा की जा सकती है उप मुख्यमंत्री डॉक्टर दिनेश शर्मा के द्वारा। जी हां, आपको बता दें हालांकि अभी तक बोर्ड की तरफ से कोई टाइम कंफर्म नहीं किया गया है, लेकिन परीक्षाओं के लिए रजिस्टर लगभग 56 लाख स्टूडेंट रिजल्ट जारी करने का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। परीक्षाएं आयोजित नहीं की गई हैं, इस वजह से इस वर्ष मेरिट लिस्ट जारी नहीं की जाएगी और बोर्ड ने स्टूडेंट का रिजल्ट इंटरनल मार्किंग के आधार पर किया गया है। जल्द ही इसकी घोषणा आज हो सकती है डॉक्टर दिनेश शर्मा उप मुख्यमंत्री के द्वारा, जिसमें 10वीं के रिजल्ट का रोल नंबर भी जारी किया गया है और 10वीं का रिजल्ट हो सकता है सबसे पहले जारी हो 12वीं के रिजल्ट से पहले। मायावती ने योगी सरकार पर साधा निशाना। उन्होंने कहा कि शिक्षा मित्रों का मानदेय बढ़ाना चुनावी राजनीति से प्रेरित इसकी संभावना है। जी हां, आपको बता दें क्या कहा है बसपा सुप्रीमो मायावती ने। शिक्षा मित्रों का मानदेय बढ़ाने की संभावना को चुनावी राजनीति से प्रेरित बताते हुए कहा कि सत्तारूढ़ भारतीय जनता पार्टी कांग्रेस के नक्शे कदम पर चल रही है। मायावती ने सोमवार को ट्वीट किया और कहा कि अगर यह खबर सही है कि यूपी में विधानसभा चुनाव से पहले बढ़ सकता है शिक्षा मित्रों का मानदेय, तो यह काफी विलंब से उठाया गया कदम है, जो यह कार्य बहुत पहले हो जाना चाहिए था, लेकिन चुनाव के नजदीकी ऐसे फैसले करना कांग्रेसी कल्चर रहा है, जिस पर अब भाजपा भी चल रही है। जनता यह सब समझती है। इसके साथ ही यूपी के 11 जिले हुए कोरोना से मुक्त, यानी 53 जिलों में अब एक भी कोरोना मरीज नहीं है। आपको बता दें उत्तर प्रदेश में कोरोना का कहर खत्म होने के करार पर है। सरकार की ओर से जारी बुलेटिन के अनुसार 24 घंटे के दौरान यूपी में 33 नए मामले सामने आए हैं, जबकि 44 मरीजों ने कोरोना को मात दे दी है। प्रदेश में लगभग 857 एक्टिव केस बचे हैं। इसके साथ ही प्रदेश के 11 जिले कोरोना से मुक्त हो चुके हैं। अब इन 11 जिलों में एक भी कोरोना मरीज नहीं है। इतना ही नहीं, बीते 24 घंटे में 53 जिलों में एक भी नया केस सामने नहीं आया, जबकि 22 जिलों में सिंगल डिजिट में केस आ रहे हैं, यानी कोरोना अब पूरी तरीके से समाप्त है।
यूपी में प्रशासनिक फेरबदल, 3 जिलों में डीएम समेत 18 आईएएस अफसरों के तबादले। जी आपको बता दें, उत्तर प्रदेश सरकार ने रविवार को देर रात 18 आईएएस अफसरों के तबादले कर दिए। 3 जिलों में अलीगढ़, मुजफ्फरनगर और गोरखपुर के नए डीएम बनाए गए हैं। मुख्यमंत्री के क्षेत्र गोरखपुर के डीएम विजय किरण आनंद को बनाया गया है। साथ ही अलीगढ़ शराब कांड के काफी समय बाद वहां के डीएम को हटाकर मुजफ्फरनगर का डीएम बनाया गया है। इसके साथ ही सीएम योगी आदित्यनाथ ने लॉन्च किया my government UP portal, यानी कि मेरे सरकार का एक ऐसा पोर्टल जिस पर आप सीधे संवाद कर सकते हैं सरकार से। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने my government UP portal launch किया है। कारगिल विजय दिवस के दिन यूपी सरकार ने यह घोषणा की। सीएम योगी आदित्यनाथ ने इस बारे में औपचारिक ऐलान किया। सीएम योगी के कार्यालय ने ट्वीट में कहा, नए उत्तर प्रदेश में अब अपनी सरकार से सीधे और त्वरित संवाद का एक और माध्यम my government UP portal. आप इस पर किसी प्रकार का संवाद कर सकते हैं, वो किसी प्रकार के प्रश्न का हो या फिर आलोचनाओं का हो या सीधे सीएम योगी से संवाद करने का हो। फिलहाल के लिए इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में नए अपडेट के साथ, नई जानकारी के साथ। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और इसी प्रकार से डेली न्यूज देखते रहें।